हे गाइस, कैसे हैं आप सब, क्या हाल चाल है आप लोगों के। सो आई होप आप लोगों की तैयारी फॉर द अपकमिंग मई 24 अटेम्प्ट बहुत अच्छी चल रही होगी। तो मैं आज आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं कि जैसे कि आपको पता है कि आपके एग्जाम के लिए 40 डेज के आसपास का टाइम बचा है, तो क्या हम 40 डेज में अपना एग्जाम निकाल पाएंगे? ठीक है, ये मैं आपको जो कुछ बातें बता रहा हूँ ध्यान से सुनना, then you will be able to 100% crack your exam in the upcoming 40 days। ठीक है, देखो जो कर लिया कर लिया, मेरी बात सुनो ध्यान से, जो कर लिया कर लिया, लेकिन आगे का टाइम जो अगले 40 दिन है वो अगर आपने खराब कर दिए तो सारी जो मेहनत आपने करी है ना वो सब खराब हो जाएगी। ठीक है, तो आगे के 40 दिन आपको बहुत ही ध्यान से सोच समझ के काम लेना पड़ेगा। देखो आप चाहे बोथ दे रहे हो, अगर आप बोथ दे रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप सिंगल दे रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपका कोई मतलब दो ही पेपर है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, सबके लिए Strategy काम करने वाली है। इसमें मैं आपको ये नहीं बताने वाला आपको कितने घंटे पढ़ना है, क्या सब्जेक्ट, क्या शेड्यूल रहेगा। देखो सबका अपना कस्टमाइज शेड्यूल रहता है। मैं आपको कुछ कॉमन बातें बताऊंगा जो आपको फॉलो करनी है, जो आपको ध्यान से सुननी है मेरी बात, और आप करते चले जाओगे। सबसे पहला पॉइंट आता है कीप स्टडिंग। सर पढ़ ही रहे हैं, कीप स्टडिंग मतलब रुकना नहीं है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं इस टाइम पे आके ना थक जाते हैं कि सर बहुत टाइम हो गया पढ़ते पढ़ते, थोड़ा ढीले पड़ जाता है। ढीले नहीं पड़ना आपको, keep the momentum going on, पढ़ते चले जाओ, पढ़ते चले जाओ, पढ़ते चले जाओ। अगले सिर्फ 40 दिन की बात है। अब बीच में अभी होली आ गई है, परसों होली है, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है, होली इंजॉय करो, आधा दिन इंजॉय करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बाकी आधा दिन आपको पढ़ाई भी करनी है। किसी का कोई बर्थडे भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, वो सब चीजें देखो वो तो पार्ट ऑफ द लाइफ है, आती रहेंगी जाती रहेंगे। एग्जाम है यार, क्यों इतनी टेंशन लेनी है आपको, पढ़ते चले जाओ, बस कीप गोइंग। देखो आप अपनी तरफ से अपना 100% लगा दो, आप अपनी तरफ से अपना 100% लगा दो, रिजल्ट ऊपर वाला आपको देगा ही देगा। क्या होता है कि हम अपनी तरफ से अपना 100% एफर्ट ही नहीं लगाते, हमारे एफर्ट में ही कहीं ना कहीं कमी रहती है, तो रिजल्ट हमें पॉजिटिव मिलता ही नहीं है उसका। तो आपको अपनी तरफ से 100% लगाना है, बाकी देखो किस्मत है, बाकी डेस्टिनी है, जो लिखा होगा जिस टाइम पे लिखा होगा आपको उसी टाइम पे मिलेगा। आप कितनी मर्जी कोशिशें कर लो, जिस टाइम पे जो चीज लिखी है आपको उस टाइम पे वो मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन हमें अपना एफर्ट नहीं खत्म करना, हमें अपना एफर्ट नहीं रोकना, कीप गोइंग, पढ़ते चले जाओ, जो होगा देखा जाएगा। ठीक है, आप अपनी तरफ से एफर्ट तो दो यार, आप अपनी तरफ से एफर्ट देते चले जाओ, पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव रहो, पॉजिटिव लोगों के साथ बैठो, पॉजिटिव बातें करो, घर में पॉजिटिव माहौल रखो। अभी क्या होता है ना, फ्रस्ट्रेशन घर में निकल जाती है, घर में फ्रस्ट्रेशन निकलेगी तो घर का माहौल बिगड़ता है, घर में आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाते हैं, नेगेटिविटी फैलने लग जाती है, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। पॉजिटिव रखो, घर का माहौल अच्छा रखो, पॉजिटिव रखो, खुश खुश रहो। ठीक है, खुश खुश रहोगे तो सब अच्छा आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो स्टे पॉजिटिव, पॉजिटिव आपको रहना है।
अब बहुत सारे बच्चे क्या कहते हैं, सर टाइम की कमी हो रही है, हमारे पास तो टाइम अवेलेबल नहीं है, टाइम कम है, ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ पा रहा, वो सब्जेक्ट नहीं पढ़ पा रहा। देखो टाइम सबके पास पूरा होता है, आपको टाइम निकालना पड़ेगा। हाँ, अब आपको यहाँ पर एफर्ट लगाने पड़ेंगे। क्या आपको अपनी नींद कम से कम छह, मैक्सिमम छह घंटा लेके आनी पड़ेगी। अगर आप छह घंटे से ऊपर सो रहे हो तो आपको छह घंटे पे अपनी नींद को रिड्यूस करना पड़ेगा। आपको स्टडी टाइम 14 आवर्स बढ़ाना पड़ेगा। आपको 14 आवर्स की स्टडी, 12 से लेकर 14 घंटे की आपको स्टडी चाहिए ही चाहिए। देखो ये सब कहने वाली बातें हैं कि मैं तो 8 घंटे पढ़ा, मैं 10 घंटे पढ़ा, नहीं भाई, सीए इंटरमीडिएट आप क्लियर करना चाहते हो, आपको 12 टू 14 आवर्स की स्टडी इस टाइम पे लास्ट के 40 डेज के अंदर अंदर तो चाहिए ही चाहिए होगी। देखो लास्ट 40 डेज भी अगर आप लग जाओगे ना तो आपका ये लगा लो, जो अभी, अभी तक अगर आपके अंदर कुछ कमी रही होगी ना, अभी तक अगर आपके एफर्ट में कमी रही होगी, अगले 40 दिन आप एफर्ट अपने बढ़ा दोगे, आप मेरी बातों को फॉलो करोगे, आपका एग्जाम निकल जाएगा, आपका एग्जाम निकल जाएगा। ध्यान से सुनना, ये 40 दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 40 दिन आपके फ्यूचर को डिसाइड कर देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इंटरमीडिएट क्लियर करके देंगे, ठीक है। स्टडी टाइम 14 आवर्स रखो। अच्छा सर मॉर्निंग स्टडी करूँ, नाइट स्टडी करूँ, क्या करूँ? देखो up to you, totally up to you. मैं नहीं बता सकता आपको कि आपको मॉर्निंग करनी है या नाइट करनी है, कोई नहीं बता सकता। ये डिपेंड करता है आपकी बॉडी के ऊपर, आपकी कैपेबिलिटी के ऊपर। किसी को मैं जबरदस्ती बोलूं कि भाई मॉर्निंग में उठ के पढ़ो, मॉर्निंग में उठ के पढ़ो, कोई है ही नहीं मॉर्निंग में पढ़ने वाला, उठ ही नहीं सकता मॉर्निंग में, तो मैं कैसे उसे जबरदस्ती करूँगा। किसी को मैं बोलूं कि भाई लेट नाइट पढ़ो, लेट नाइट पढ़ो, पॉसिबल ही नहीं है, कोई नहीं जाग सकता देर रात तक, तो जबरदस्ती उसको नहीं जगवाया जा सकता। अब अगर मेरी बात करोगे तो मैं कभी भी लेट नाइट ज्यादा नहीं पढ़ा, मैंने मॉर्निंग ही प्रेफर किया, क्योंकि मेरी आदत ही ऐसी पड़ी हुई थी कि मैं मॉर्निंग में उठ के ज्यादा अच्छे से पढ़ाई कर सकता हूँ। लेकिन आपको अपना देखना पड़ेगा, आपको अपना शेड्यूल देखना पड़ेगा, आपको अपना एनवायरनमेंट देखना पड़ेगा कि कम से कम आपकी डिस्ट्रैक्शन कब है। अगर आपको लगता है कि भाई मॉर्निंग में उठ के आपको सबसे कम डिस्ट्रैक्शन मिलेगी तो मॉर्निंग में पढ़ो। अगर आपको लगता है कि नाइट में उठ के सबसे कम डिस्ट्रैक्शन होगी तो नाइट में पढ़ो। अगर आपको लगता है कि दिन के टाइम पे घर पे कोई नहीं होता भाई, किसी के मदर फादर दोनों वर्किंग है, और दिन के टाइम पे आपको लगता है कि भाई मैं ज्यादा से ज्यादा फ्री रहता हूं, घर पे अकेला रहता हूं, तो मैं आराम से ज्यादा से ज्यादा दिन में पढ़ सकता हूं, तो दिन में पढ़ो। लेकिन ध्यान रहे 14 आवर्स आपको पढ़ना पड़ना है, 14 आवर, 12 टू 14 आवर्स आपको स्टडी चाहिए, चाहे बोथ हो, चाहे सिंगल हो, चाहे एक दो पेपर रह रहे हो, आपको 12 टू 14 आवर्स की स्टडी चाहिए ही चाहिए, ठीक है जी। हाँ, एक चीज जरूर मैं एडवाइस कर सकता हूं कि दिन की स्टार्टिंग, दिन की स्टार्टिंग आप हमेशा एक थ्योरी पेपर से किया करो। मतलब जिस भी टाइम पे आप उठते हो ना, चाहे आप अर्ली मॉर्निंग उठ रहे हो, चाहे आप थोड़ा लेट उठते हो क्योंकि आप नाइट पर, नाइट पढ़ रहे थे, तो दिन की स्टार्टिंग थ्योरी से करो, क्योंकि सुबह सुबह उठोगे, उठते ही माइंड थोड़ा फ्रेश होता है। फ्रेश माइंड से आप थ्योरी पढ़ोगे, कंसंट्रेशन हाई रहेगा, ज्यादा, ज्यादा समझ में आएगा, ज्यादा चीजें कवर कर पाओगे, थ्योरी का डर खत्म हो जाएगा, ठीक है। और एंडिंग, एंडिंग हमेशा आपको प्रैक्टिकल पेपर से रखनी चाहिए। दिन की एंडिंग हमेशा आपको किससे रखनी चाहिए, एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट से रखनी चाहिए, क्योंकि एंड तक आते आते आप थक जाते हो, ठीक है। थकावट में थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ोगे तो कुछ नहीं पल्ले पड़ेगा, बस पढ़ रहे हो, किताब खोल के बैठे हुए, लेकिन दिमाग में कुछ नहीं जा रहा, तो ऐसा कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो दिन की शुरुआत थ्योरी से पढ़ो, एंडिंग हमेशा प्रैक्टिकल पेपर से करो, ठीक है, ये ध्यान रखना। ओके, और कुछ बातें देखो, बहुत सारे बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो सर कह रहे होंगे सर मेरा तो अभी ना एक सब्जेक्ट रहता है, एक सब्जेक्ट मतलब रहता, मैं ऐसा तो नहीं बोलूँगा कि पूरा का पूरा रहता है, चल रहा है अभी, ऑनगोइंग है। या ऐसा हो सकता है कि जैसे फॉर एग्जांपल एफ एम एस एम होता है, तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर मैंने अभी एस एम पढ़ा ही नहीं है, मैंने अभी एस एम को पढ़ा ही नहीं है, तो सर क्या करूँ, मैं ग्रुप टू के लिए जाऊँ या ग्रुप वन के लिए जाऊँ? अगर आपने ग्रुप टू सोचा है शुरुआत से तो ग्रुप टू के लिए ही जाना है, मतलब बोथ के लिए सोचा है तो बोथ के लिए ही आपको जाना है। अगर एक आपका सब्जेक्ट चल रहा है, एक आपने सब्जेक्ट अभी छुआ भी नहीं है, शुरुआत कर दो, जो छुआ नहीं है उसको शुरुआत कर दो, और जो चल रहा है उसको चलते चले जाओ, लेकिन ध्यान रहे साथ साथ रिवाइज करते चले जाओ। जैसे मैं ऑडिट की बात करूँ, हो सकता है आप लोगों का ऑडिट अभी चल रहा हो, मेरे साथ साथ ही आपका ऑडिट अभी चल रहा है, ठीक है, तो ऑडिट खत्म होता रहेगा, टेंशन नहीं लेने की भी एक सब्जेक्ट क्या होता है ना कि हम प्रेशर इतना ले लेते हैं कि मेरा ये सब्जेक्ट पेंडिंग चल रहा है, ये सब्जेक्ट अभी मैंने छुआ नहीं है, उस चक्कर में जो आपने पढ़ रखा है वो भी खराब हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो जो पढ़ रखा है उसको पक्का रखो, उस पर अपना कॉन्फिडेंस रखो, और जो चल रहा है उसे चलाते चले जाओ ना, क्या दिक्कत है, साथ साथ रिवाइज करते चले जाओ। और जो सब्जेक्ट आपने छुआ ही नहीं अभी तक, उसको आप क्या करो, अभी स्टार्ट कर दो, थोड़ा जल्दी उसे कवर करने की कोशिश करो, उसके ज्यादा से ज्यादा लेक्चर देके आप उसको खत्म करो। थोड़ा फास्ट ट्रैक की मूव, जैसे एसएम वगैरह है तो you can select fast track batch also, आप कोई फास्ट ट्रैक बैच चूज कर सकते हो, ठीक है, that is up to you. लेकिन जो चल रहा है चलते चले जाने दो। हाँ, अगर कोई इस समय ये बच्चा बोले कि भाई मेरा ग्रुप टू तो सर अभी टेन परसेंट ही हुआ है, ट्वेंटी परसेंट ही हुआ है, तो, तो मैं आपको बोलूँगा कि भैया सिंगल के लिए जाओ, फिर तो बोथ के लिए जाने की फायदा नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप ये बोलोगे सर ग्रुप टू में मेरा एक तो हो गया है, एक अभी चल रहा है और एक का आधा हो गया, थोड़ा बहुत रहता है, दैट इज ओके। आप जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे, आपको ये नहीं सोचना कि आप अनोखे ऐसे हो जो अभी पढ़ रहे हैं, जिसका भी सिलेबस पूरा नहीं हुआ। मैं कहता हूँ मैक्सिमम बच्चे ऐसे ही होंगे, मैक्सिमम बच्चा ऐसा ही होगा जिसका अभी सिलेबस पूरा ही नहीं हुआ होगा। सिलेबस तो एग्जाम से एक दिन पहले भी पूरा नहीं होगा, ये सिलेबस है ही इतना पहाड़, सिलेबस एग्जाम से एक दिन पहले भी पूरा नहीं होगा। अगर आपने, यार मैंने देखो हमेशा आपको बोलता हूँ कि भाई दस सब्जेक्ट्स हैं, दस चैप्टर हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, दस, दस तो होते नहीं है, बीस पच्चीस ही होते हैं, ठीक है, दस चैप्टर मैंने एग्जाम्पल दिया, मैं कहता हूँ कि दस में से आठ भी तुमने कर रखे हैं ना, वो आठ को हंड्रेड परसेंट करके चलो, वो आठ को हंड्रेड परसेंट करके चलो, और दो चैप्टर जो तुमने नहीं करे उसका एटलीस्ट ओवरव्यू लेकर चलो।
अपना रिस्क को क्या कर दो, रिस्क को मिनिमाइज करके चलो, वो आपको बहुत ज्यादा मदद करेगा आगे जाकर, ठीक है। लेकिन आपको अपनी पढ़ाई रोकनी नहीं है, आपको घबराना नहीं है, टेंशन क्रिएट नहीं करनी, नेगेटिविटी क्रिएट नहीं करनी कि सर मैं तो कर ही नहीं पाऊंगा, मेरे से तो होगा ही नहीं, मैं दूसरे ग्रुप अभी नहीं कर पाऊंगा, मैं तो अभी एक ही दूंगा। नहीं भाई, अगर आपने शुरुआत करेगा तो भाई करते चले जाओ, उसको खत्म करो ना, उसको खत्म करो, सारी चीजें रिवाइज करो। प्रेशर तो रहेगा ही रहेगा, बहुत ग्रुप्स दे रहे हो, प्रेशर तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। समझो मेरी बात को, ठीक है, फॉलो करो चीजों को ध्यान से और एग्जाम क्लियर होगा ही होगा। देखो एग्जाम में जाने से पहले, एग्जाम हॉल में बैठने से पहले आपको हर सब्जेक्ट के एटलीस्ट दो मॉक टेस्ट तो लिखने ही लिखने हैं पर सब्जेक्ट, एटलीस्ट दो मॉक टेस्ट तो लिखने ही लिखने हैं पर सब्जेक्ट। सर अगर मान लो आपके पास कोई मॉक टेस्ट ही नहीं है, जैसे कोई सब्जेक्ट है सेल्फ स्टडी किया है, तो क्या करूं, icai वाला मॉक टेस्ट लिख लो, icai वाला मॉक टेस्ट लिख लो, उसके आंसर है, उसके आंसर से अपने आंसर को कंपेयर करके देख लो। देखो मॉक टेस्ट का मतलब क्या होता है, मॉक टेस्ट का मतलब ये नहीं है कि भाई आपके वही क्वेश्चन एग्जाम में उठ के उठ के आएंगे, नहीं। मॉक टेस्ट आपको ये टेस्ट करके देगा कि क्या आप तीन घंटे में, मतलब तीन घंटे में आप अपनी परफॉर्मेंस कैसी दे पा रहे हो, क्योंकि जो आपने पढ़ लिया ना, जो आपने पढ़ लिया, इतने महीने से आप पढ़ते आ रहे हो, आठ नौ महीने से पढ़ते आ रहे हो, तो जो आपने पढ़ लिया उसको, उसकी परफॉर्मेंस आप तीन घंटे में कैसे देते हो, उसके लिए आपको एक बार एक मॉक करना पड़ेगा, एक मॉक टेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हर सब्जेक्ट के दो मॉक टेस्ट दो, अगर टाइम कम है तो एक तो जरूर देना, एक तो जरूर देना, लेकिन मैं यही बोलूंगा आपको दो तो दो ही दो, दो तो आपको देने चाहिए। अच्छा मॉक टेस्ट बच्चे क्या करते हैं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के तो दे देंगे, अकाउंट्स दे देंगे, कॉस्टिंग, एफएम इनके तो दे देंगे, थ्योरी के देते ही नहीं है। भाई थ्योरी में नंबर दिलाने क्या, थ्योरी के भी लिखने हैं आपको, नहीं तो फिर थ्योरी में नंबर नहीं आएंगे। तो मॉक टेस्ट हर एक सब्जेक्ट के एटलीस्ट आपको दो देने ही देने हैं। लास्ट के दस से बारह दिन आपको मॉक टेस्ट के लिए रिजर्व करने हैं। कहने का मतलब है कि भाई आप अपना ना बीस अप्रैल तक, बीस अप्रैल तक जो भी आपको करना है ना उसको पूरा कर लो। बीस अप्रैल के बाद, सुनो मेरी बात, बीस अप्रैल के बाद आपको कुछ भी न्यू नहीं करना। बीस अप्रैल के बाद कुछ भी न्यू नहीं करना। बीस अप्रैल के बाद आपका एग्जाम थर्ड ऑफ मई को है, ठीक है, थर्ड मई को एग्जाम है, तो बीस अप्रैल के बाद आप दिन देख लो कितने बचे हैं। बीस का मतलब उन्नीस ही बोलूंगा मैं, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, एक, दो, तीन, फिंगर्स पे गिन पा रहा हूं मैं। कितने दिन बचेंगे? लगभग पंद्रह दिन बचेंगे, ठीक है। पंद्रह दिन में से और आप दो दिन, दो दिन पहले पेपर के लिए काट के चलो, क्योंकि पहला पेपर आपका अकाउंट्स होगा तो दो दिन आप उसी में लग जाओगे, तो आप इफेक्टिवली मान के चलो आपके पास बारह तेरह दिन बचेंगे। तो बारह तेरह दिन आपको क्या करना है, सब्जेक्ट को पूरा रिवाइज करना है, मॉक टेस्ट लिखना है, रिवाइज करना है, मॉक टेस्ट लिखना है। अगर आप बारह तेरह दिन लास्ट के रिजर्व कर दोगे तो आप आराम से दो मॉक टेस्ट दे सकते हो।
तो लास्ट 20 अप्रैल के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ दो मॉक टेस्ट देने हैं। अकाउंट्स के मॉक टेस्ट, ऑडिट के मॉक टेस्ट मैं खुद ले लूंगा, ठीक है। जो बच्चा मेरे से कनेक्टेड है वो उनको तो मिल ही जाएंगे मॉक टेस्ट, लेकिन जो कनेक्टेड नहीं है तो मैं यूट्यूब पे भी उसका लिंक दे दूंगा आपको, टेलीग्राम चैनल पे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। मैं अपनी तरफ से दो मॉक टेस्ट आपको दोनों सब्जेक्ट के बनाकर भेज दूंगा, आप उसको सॉल्व कर लेना, ठीक है। दो मॉक टेस्ट जरूर लिख के जाना, ठीक है। अच्छा, पहला पहला अटेम्प्ट है नए कोर्स का, न्यू कोर्स का पहला पहला अटेम्प्ट है, तो आपके लिए गोल्डन चांस है। अच्छा, ये तो गोल्डन चांस है आपका एग्जाम क्लियर करना। क्यों गोल्डन चांस है ये अटेम्प्ट? क्योंकि देखो, आपको जो मैं ऊपर लिख रहा हूं ना, इसके अलावा कुछ भी नहीं करने की जरूरत नहीं है। जब भी नया कोर्स लागू होता है ना, तो पहले स्टार्टिंग, ये ट्रेंड देखा गया इंस्टीट्यूट का कि स्टार्टिंग के कम से कम तीन से चार अटेम्प्ट इजी आते हैं। क्यों इजी आते हैं? देखो, मेरी बातों को रिकॉर्ड करके कहीं अपलोड मत करने था कि सर ने बोला था कि इजी आते हैं लेकिन ये तो मुश्किल आ गया। लेकिन हाँ, मैं तो ट्रेंड के हिसाब से बात कर रहा हूं कि जब भी नया कोर्स आया, 2018 में आया था, तो आप 2018 और 19 के पेपर उठाना, आपको लेवल बहुत हल्का लगेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में इंस्टीट्यूट के पास भी ज्यादा क्वेश्चंस नहीं होते हैं। तो आप क्या करो, इस समय 100% icai का स्टडी मैट कवर करके चलो। icai के स्टडी मैट के एक एक क्वेश्चन पे अच्छी ग्रिप होनी चाहिए, सारे के सारे क्वेश्चंस उसके कवर करो। जितने भी एमसीक्यूज आपको दे रखे हैं icai स्टडी मैट के, वो सारे एमसीक्यूज करो, आपको कुछ भी नए एमसीक्यूज करने की जरूरत नहीं है। icai के स्टडी मैट में जितने एमसीक्यूज हैं वो करो। icai के स्टडी मैट के सारे क्वेश्चन, एग्जांपल्स, बैक क्वेश्चंस वगैरह, टेस्ट योर नॉलेज, जो भी क्वेश्चंस हैं ना icai के, वो सब पे कमांड आपकी अच्छी से बनाकर चलो। और जो लेटेस्ट आरटीबी इन्होंने निकाला है वो, और जो ये मॉक टेस्ट निकालेंगे वो, यही अगर आप कर लोगे ना, इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। क्या बोला मैंने? पहला अटेम्प्ट है, आपको icai के स्टडी मैट के सारे क्वेश्चंस, सारे एमसीक्यूज, icai का लेटेस्ट आरटीपी और दो मॉक टेस्ट जो भी वो निकालेगा, एक तो निकाल चुका है, एक और अभी आ जाएगा आपका 10-15 दिन में। तो ये सब चीजें अगर आप कवर कर लेते हो ना, आपका पकड़ बहुत अच्छी बनेगी सब्जेक्ट्स पे, फिर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो ये पकड़ आपकी अच्छी होनी चाहिए। जो भी टीचर्स की आप बुक रेफर कर रहे हो, तो मैं उम्मीद करता हूं कि सब टीचर ने स्टडी मैट तो कवर किया ही होगा, ठीक है। हाँ, आरटीपी और एमटीपी हो सकता है ना कवर किए हो, क्योंकि वो तो अभी आए हैं, ठीक है, तो वो आप एडिशनली करके चलो, ठीक है। लेकिन icai स्टडी मैट जरूर आपको कवर करना है। icai स्टडी मैट के अलावा अगर आप क्वेश्चन नहीं भी करते हो कि सर मैं पुराने एग्जाम के क्वेश्चन देखूं, ये देखूं, वो देखूं, भाई इतना टाइम नहीं है, 40 डेज ही बचे हैं। कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए आपके, कॉन्सेप्ट स्ट्रांग रखो, कॉन्सेप्ट स्ट्रांग रखो। और icai के क्वेश्चंस आरटीपी, एमटीपी, जो लेटेस्ट वाला आरटीपी और एमटीपी है, इतना भी कर लोगे ना आपका काम बनेगा। मैं आपको ये गारंटी दे सकता हूं, इसके लिए मैं गारंटी दे सकता हूं, आपका पेपर इनमें से मिलेगा आपको, स्टडी मैट, आरटीपी, एमटीपी, इसके अलावा आपको पेपर कहीं से नहीं मिलेगा। हाँ, फिगर्स तो चेंज हो ही जाएंगे ऑब्वियसली, फिगर्स तो ऊपर नीचे होंगी, लेकिन क्वेश्चन की जो पैटर्न होंगे ना वो यही होंगे, स्टडी मैट, आरटीपी और एमटीपी। इसके अलावा आपको कुछ भी करने की रिक्वायरमेंट नहीं है।
बात समझ में आ रही है मेरी? तो इन पे कमांड अच्छी बनाकर रखो, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना 40 डेज के अंदर अंदर सिलेबस को मतलब रिवाइज अच्छे से कर सकते हो और श्योर शॉट आपका इंटरमीडिएट में अटेम्प्ट में क्लियर होगा ही होगा। स्टे पॉजिटिव, पॉजिटिव रहो, खुश रहा करो, एकदम परेशान रहते हैं इंटरमीडिएट में जाते, फाउंडेशन वाले बच्चे मैं देखता हूँ वो मस्त मौला रहते हैं, ठीक है, लेकिन इंटरमीडिएट में जाकर आप अपने ऊपर इतना प्रेशर ले लेते हो, आप परेशानी होने लग जाते हो, डिप्रेस्ड होने लग जाते हो। नहीं सर, एग्जाम ही तो है यार, क्यों इतनी टेंशन लेनी है? हम अपनी तरफ से हम अपना एफर्ट देंगे ना 100%। हाँ, जहाँ आपकी एफर्ट नहीं है उस पर रिग्रेट जरूर करना चाहिए आपको, उस पर आपको अपने आप को खुद को पनिशमेंट देनी चाहिए, ठीक है। लेकिन जब आप अपना 100% एफर्ट दे रहे हो, देखो हमारा काम क्या है, एक इंसान, हम एक व्यक्ति है, हमारा काम क्या है, हमारा काम है 100% एफर्ट देना। आप अपनी तरफ से 100% दो, रिजल्ट आपको भगवान देगा ही देगा। जब भी रिजल्ट नेगेटिव आता है ना, आप समझ लेना आपके एफर्ट में कमी रही होगी। तो आपको अपना 100% लगाना है, 100% अपना जी जान झोंक दो। ये जो 40 दिन है ना, एक ही बच्चे ने लिख के भेजा था, मैं आपको बताता हूँ क्या लिख के भेजा था, और बहुत अच्छी लगी मुझे लाइन, एक मिनट को मैं बताता हूँ, उसने मुझे लिख के भेजा था, दैट इज गुड कि वो अपने तरफ से ही, हाँ वो कहता है study these 40 days like did never did before, broke break all the records. वो कह रहा है 40 दिन ऐसे पढ़ो जैसे आपने आज से पहले कभी नहीं पढ़ा। 40 दिन ऐसे पढ़ो कि जैसे आपने आज से पहले कभी नहीं पढ़ा, सारे रिकॉर्ड तोड़ दो, सारे रिकॉर्ड तोड़ दो, सक्सेस मिलेगी मिलेगी, सक्सेस मिलेगी मिलेगी। ढीले पड़ जाओगे, एफर्ट कम लगाओगे, टाइम वेस्ट करोगे, फिर कहाँ से सक्सेस मिलेगी, फिर कैसे उम्मीद कर सकते हो आप? अभी तक ढीले थे, अभी तक एफर्ट में कमी थी, अब 40 दिन में एफर्ट बढ़ा दोगे, अब 40 दिन में जी जान लगा दोगे, निकल जाओगे। अभी तक एफर्ट थे, अभी तक जोशीले थे, अभी तक एफर्ट पूरे लगाए, लेकिन आगे 40 दिन में ढीले पड़ गए, फंस जाओगे। समझ में आ रही है मेरी बात? ठीक है, इस तरीके से आपको काम करना है। और last but not the least is your good luck for your exams. मेरी तरफ से बेस्ट विशेस आपको मिलेंगी, गुड लक। ठीक है, खुशी खुशी जाओ, होली भी इंजॉय करो, होली का दिन है, होली भी इंजॉय करो, आधा दिन होली को इंजॉय भी करो और आधे दिन पढ़ाई करो। ऑल द बेस्ट, अच्छे से तैयारी होगी। नीचे एक नंबर आ रहा होगा मेरा, अगर मेरा नंबर नोट करना nine seven one seven one seven five seven four eight, ये मेरा नंबर है। चाहे आप मुझसे पढ़े हो या ना पढ़े हो, किसी भी टाइप की आपको काउंसलिंग चाहिए, किसी भी टाइप की आपको गाइडेंस चाहिए, ठीक है, आप मुझे मैसेज कर सकते हो, आप मुझसे मिलना चाहो मिल भी सकते हो, लेकिन आप एक बार मुझे मैसेज कर देना, कॉल मत करना, मैं अननोन नंबर जनरली नहीं उठाता। आप मुझे मैसेज करो, WhatsApp करो, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा। और मिलना चाहो मिल भी सकते हो, लेकिन कॉल पे भी आप टाइम ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप एक मैसेज ड्रॉप कर दोगे डेफिनेटली आपको रिप्लाई मिलेगा। ठीक है, all the best, stay positive, पढ़ते रहो, बाय बाय।